ब्रेस्ट फीडिंग से शेप काफ़ी ख़राब हो गया है तो अब इसे रीशेप कैसे करें? क्या ये पॉसिबल है या फिर इम्पॉसिबल है? आज के वीडियो इसी टॉपिक पे है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और पूरी वीडियो को अच्छे से ज़रूर देखें। प्रेगनेंसी के बाद और चाइल्ड बर्थ के बाद जब आप ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं तो काफ़ी लंबे समय तक इसमें खिंचाव होने के कारण ये लटक जाती है, शेप ख़राब हो जाता है। यहाँ तक कि आप ये देखती हैं कि आपको कई बार इसमें पेन भी होता है। आप पहले से फिटिंग ब्लाउजेस या फिर अच्छी मनपसंद ड्रेस को नहीं पहन पाते। ऐसा क्यों होता है? सबसे पहले इसके रीज़न को समझते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान फीमेल्स बहुत ज़्यादा लाइट वेट कपड़ा पहनना पसंद करती हैं और वो ब्रास नहीं पहनती। अगर आप ब्रा नहीं पहनेंगे तो वो आपकी ब्रेस्ट शेप में नहीं रहेगी। ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान महिलाएं ब्रा पहनना पसंद नहीं करती क्योंकि उनको बार बार ब्रेस्ट फीड कराना होता है, इस वजह से वो बिना ब्रा के ही रहती हैं। ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है ब्रेस्ट के शेप की बिगड़ने की। डाइट में एक्सेस फैट को लेना, वैसी चीज़ों को इंक्लूड ना करना जो टिश्यूज़ को रिप्लेस करे या फिर ब्लड फ्लो को बढ़ाए या फिर आपके शरीर में कसाव लाए। तो अगर आप ऐसी चीज़ें नहीं लेती हैं तो ये आपके ब्रेस्ट के शेप को बिगाड़ देता है। चलिए जानते हैं कि क्या है इसके उपाय, कैसे इसको रीशेप करें। देखिए, रीशेप करने के लिए तो सबसे पहले आपको एक्सरसाइजेस करना होगा। एक्सरसाइज किस टाइप का, यानी कि आपको एरोबिक एक्सरसाइज करनी होगी। आर्म से और ब्रेस्ट से रिलेटेड जो भी एक्सरसाइजेस है वो आपको ज़रूर करनी है ताकि जो फैट है एक्सेस वो लूज़ हो सके और स्किन टाइट हो सके। ब्रा पहनना शुरू करें। ब्रा परफेक्ट साइज़ की होनी चाहिए, कॉटन की होनी चाहिए, कंफर्टेबल होनी चाहिए और आप ज़्यादा से ज़्यादा ब्रा पहने। अगर आप ब्रा नहीं पहनते हैं तो आपकी जो ब्रेस्ट है वो लटक जाती है और शेप और साइज़ ख़राब हो जाता है। यूज़ करें बेल्ट्स का। लोग सीधे खड़े नहीं रहते, फीमेल्स झुक जाती हैं जब वो ब्रेस्ट फीडिंग कराती है या बाकी टाइम भी, तो फिर आप बेल्ट का यूज़ करें ताकि शेप मेंटेन रहे। कुछ गलतियां बिल्कुल ना करें। नंबर वन, आप सडनली ब्रेस्ट फीडिंग ना रोकें, ज़रूरत से ज़्यादा भी नहीं और कम भी नहीं, मतलब कि आपको करेक्ट टाइम तक ब्रेस्ट फीडिंग करानी है। अदरवाइज़ जो ब्रेस्ट में फैट सेल्स है वो और ज़्यादा बढ़ जाएंगे और आपकी ब्रेस्ट और भी ज़्यादा भद्दी लगेगी। विटामिन बी और ई का इंटेक बढ़ाएं, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन जैसे भोजन को डाइट में शामिल करें। वैसे फैट वाली चीज़ें या फिर बाहर की वैसी तली भुनी चीज़ें बिल्कुल भी ना खाएं। मसाज भी टाइम टू टाइम आपको करना है। इसके लिए आप एलोवेरा, उसी के साथ विटामिन ई का कैप्सूल, कोकोनट ऑयल, बादाम का तेल या फिर जोजोबा ऑयल के साथ आप अपनी मसाज कर सकते हैं ताकि शेप और साइज़ मेंटेन रहे। उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें। Thank you.